हेलो मेरे दोस्तों, मैं राहुल और स्वागत है आप लोगों का आपके अपने यूट्यूब चैनल RK Centre पे। दोस्तों आज के वीडियो में आपको एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करवाया जाएगा जो आपके एग्जामिनेशन के लिए वीवीआई होने वाला है। तो आज का प्रश्न हमारा इस प्रकार से है कि balban ke rajatv Siddhant का वर्णन करें। क्वेश्चन क्या है? balban ke rajatv Siddhant का वर्णन करें। अब, अब देखिए, जब हम लोग क्वेश्चंस पढ़ते हैं तो क्वेश्चन देखने के बाद हमारे माइंड में ये सवाल आता है कि बलबन के बारे में तो ठीक है हम लोग पढ़ लेंगे, लेकिन आखिर राजत्व सिद्धांत का मतलब क्या होता है? ये वर्ड तो हम लोगों ने देखा ही नहीं है। राजत्व सिद्धांत का मतलब क्या होता है? ठीक है, तो राजत्व सिद्धांत का मतलब होता है राजा का सिद्धांत। क्या होता है? राजा का सिद्धांत। कहने का अर्थ यह है कि बलबन जब वहां का शासक बना था तो अपने राज्य के व्यवस्थाओं को सुधार करने हेतु और व्यवस्थाओं को सुचारू रूप से चलाने हेतु जिन नीतियों का वो प्रयोग किया था वही नीति को हम लोग क्या कहते हैं? और राजत्व सिद्धांत कहते हैं। क्या कहते हैं? राजत्व सिद्धांत कहते हैं। तो सबसे पहले आपको लिखना है भूमिका। क्या लिखना है? भूमिका। और भूमिका में लिखना इस प्रकार से है कि बलबन ने अपने राज व्यवस्था को सुचारू रूप से चलाने के लिए जिन नीतियों को अपनाया था या तो जिन नीतियों को पालन किया था वही नीतियों को जो है balban ke rajatv Siddhant के नाम से जाना जाता है। मीन्स कह सकते हैं कि बलबन ने अपने राज व्यवस्था को सुचारू रूप से चलाने के लिए जो नीति अपनाया था वही नीति को हम लोग राजत्व सिद्धांत के नाम से जानते हैं। कहा जाता है कि बलबन दिल्ली सल्तनत का एकमात्र ऐसा शासक था जिन्होंने राजत्व सिद्धांत को स्थापित किया। क्या कहा गया कि बलबन जो है दिल्ली सल्तनत का एकमात्र ऐसा शासक था जिन्होंने क्या किया था? राजत्व सिद्धांत को स्थापित किया था। किसको? राजत्व सिद्धांत को स्थापित किया था। कहा जाता है कि इनका शासनकाल जो है बारह सौ छियासठ से लेकर के बारह सौ सत्तासी ईस्वी तक माना जाता है। इनका शासनकाल कब से कब तक है? बारह सौ छियासठ से लेकर के बारह सौ सत्तासी तक इसका शासनकाल माना जाता है। और ऐसा भी कहा गया था कि यह जो है इल्तुतमिश का गुलाम था। बलबन जो है इल्तुतमिश का क्या था? गुलाम था। इन्होंने अपने साम्राज्य की प्रतिष्ठा को स्थापित करने के लिए लौह एवं रक्त की नीति को अपनाया था। किसने? बलबन ने अपने साम्राज्य की प्रतिष्ठा को, ठीक है, अपने साम्राज्य की मजबूती को बनाए रखने के लिए लौह एवं रक्त की नीति को अपनाया था। कैसे? लौह एवं रक्त की नीति को अपनाया था। ठीक है, अब देखिए बातें यहाँ पे आती है कि balban ke rajatv Siddhant की मुख्य विशेषताएं क्या, कि बलबन ने जो राजत्व सिद्धांत अपनाया था उसकी क्या-क्या विशेषताएं हैं, या तो कह सकते हैं balban ke rajatv Siddhant क्या-क्या थे। ठीक है, तो देखिए बलबन ने जो पहला सिद्धांत अपनाया था वो है लौह एवं रक्त की नीति। क्या था? लौह एवं रक्त की नीति। कहा जाता है कि बलबन ने राजत्व सिद्धांत को बनाए रखने के लिए लौह एवं रक्त की नीति को अपनाया था। अपने राजत्व सिद्धांत को बनाए रखने के लिए क्या किया था? लौह एवं रक्त की नीति को अपनाया था। उनका मानना था कि इन्हें जो है मीन्स बलबन को जो है पृथ्वी पर जो है भगवान के द्वारा भेजा गया, देवी देवताओं के द्वारा भेजा गया। किसके लिए, किस चीज के लिए? तो जनता के रक्षा करने के लिए। किसके लिए? जनता के रक्षा करने के लिए। कौन मानता था ये? बलबन मानता था कि मुझे जो है भगवानों के द्वारा धरती पर भेजा गया है जनता की रक्षा करने के लिए, ठीक है। यह देवीय सिद्धांतों पर विश्वास रखते थे। कौन? बलबन जो है देवी के सिद्धांतों पर विश्वास, देवी देवताओं के सिद्धांतों पर विश्वास रखते थे। कौन? बलबन, ठीक है। अब देखिए नेक्स्ट में कहा गया दूसरा कि स्वयं को सर्वोच्च माने, ठीक है। ये बलबन जो है अपने आप को सर्वोच्च मानता था, सबसे अधिक सर्वोच्च, सबसे अधिक ऊंचा मानता था। कौन? बलबन। कहा गया कि इन्होंने अपना दर्जा जो है पैगंबर के सम्मान के बताया, ठीक है। मीन्स पैगंबर के समान मीन्स कह सकते हैं कि देवी देवताओं के समान जो है अपना योग्यता को दर्शाया, अपने आप को ये दर्शाया था, ठीक है। कहा गया कि इनका मानना था कि सुल्तान को कार्य करने की प्रेरणा ईश्वर से मिलती है, और ये कहता था कि सुल्तान जो कार्य करता है, मीन्स सम्राट जो कार्य करता है, इसकी प्रेरणा उसको कहाँ से मिलती है? ईश्वर से मिलती है। कहाँ से? ईश्वर से मिलती है। और आगे कहा गया कि बलबन ने यह भी कहा है कि सुल्तान का आदेश ना मानना अल्लाह का आदेश ना मानना होता है। मीन्स इन्होंने कहा था कि अगर आप सुल्तान के आदेश नहीं मानते हैं तो आप सोचिए कि आप अल्लाह के आदेश को नहीं माने, मीन्स भगवान के आदेश को आप नहीं माने, ठीक है। ये किसने कहा? बलबन ने कहा था अपने सिद्धांत में। फिर देखिए इसमें यह भी कहा गया है कि यह जो है इल्तुतमिश का गुलाम था, है ना। इतिहासकारों द्वारा यह बताया गया है कि बलबन जो है एक गुलाम था, अर्थात बलबन इल्तुतमिश का एक गुलाम था, है ना। इल्तुतमिश के द्वारा बनाया गया चालीसा दल में, जब इल्तुतमिश ने चालीसा दल बनाया था उस समय बलबन उसमें सबसे योग्य व्यक्ति था। किसमें? इल्तुतमिश के चालीसा दल में, जो आगे चल करके 1226 में जो है बलबन जो है दिल्ली के सिंहासन पर बैठा था। कौन? बलबन जो है बारह सौ छियासठ ईस्वी में जो है दिल्ली के सल्तनत पर बैठा था, ठीक है। अब यहाँ तक हम लोगों ने जान लिया कि आखिर इसकी क्या-क्या विशेषताएं थी, मीन्स बलबन के राजत्व सिद्धांत की क्या-क्या विशेषताएं थी। अब बातें यहाँ पे आती है कि बलबन के राजस्व सिद्धांत की नीतियां, बलबन के राजस्व सिद्धांत की नीतियां कि आखिर उन्होंने क्या-क्या नीति इसके तहत अपनाया था। तो कहा गया है कि अपने राजत्व सिद्धांत को सफल बनाने के लिए बलबन अपने निजी एवं सार्वजनिक जीवन में निम्नलिखित नीतियों को अपनाया, जिसका वर्णन नीचे दिया गया है, ठीक है। पहला है कठोर नीतियों का पालन। इसने जो है अपने राजस्व को सफल बनाने के लिए, अपने राजस्व सिद्धांत को सफल बनाने के लिए सबसे पहला जो नीति अपनाया था वो कौन सा था? कठोर नीति का पालन करना। कहा गया है कि बलबन ने अपने राजत्व सिद्धांत को सफल बनाने के लिए अपने राज्यों में कठोर नीतियों का पालन करवाया।
उसने अपने राज्यों में अनुशासन बनाए रखने की शर्तें रखी। उसने ये शर्त रखा कि हमारे राज्य में जो है अनुशासन बरती जाएगी, जैसे कि अधिकारियों के लिए ड्रेस, ठीक है, बातें करने का तरीका, ये सब चीज़ों को सुधार करने के लिए कहा गया था। किसमें? बलबन ने अपने राज्य में। और ये भी था कि बलबन जो है ना ज़्यादा किसी से बातचीत भी नहीं करता था, ठीक है, वो अपने आप को कठोर दिखाता था कि मैं क्या हूँ, कठोर हूँ और मैं कठोर दंड दूंगा। आगे कहा गया है कि उनके साम्राज्य में जो जो उनकी नीतियों का पालन नहीं करते थे उन्हें कठोर दंड दिया जाता था और बलबन ने इसे सफल बनाने हेतु स्वयं अपने साम्राज्य में अनुशासन में रहता था। और कहा गया कि उनके साम्राज्य में जो उनकी नीतियों का पालन नहीं करता था उसको कठोर दंड दिया जाता था। उसके साथ साथ बलबन जो है इसको सफल बनाने हेतु जो है ना अपने साम्राज्य में जो है खुद वो अनुशासन में रहता था, ठीक है, क्योंकि खुद अनुशासन में रहेंगे तभी तो जनता लोग अनुशासन में रहेगा, है ना, इसलिए वो खुद भी जो है अनुशासन में रहता था। आगे कहा गया कि उसने दरबारियों के लिए सिजदा, ठीक है, और पैबोस की नीतियां अपनाई। मीन्स कहने का अर्थ यह है कि अगर कोई दरबारी जो है अगर राजा के दरबार में आता है तो वो क्या करेंगे, भूमि पर लेट करके, जमीन पर लेट करके राजा को क्या करेंगे, प्रणाम करेंगे और उनके पैरों को जो है वो चूमेंगे, ठीक है। ऐसा नीति अपनाया था किसने, बलबन ने। तथा अपनी सुरक्षा हेतु जो है अंगरक्षक भी बनाया था। राजा के अगल बगल क्या रहते थे, अंगरक्षक भी रहते थे, जो सिंहासन के दोनों तरफ तलवारें लेकर के खड़े रहते थे, ठीक है। तो ये पहला नीति हो गया उसका। दूसरा नीति है कि शक्तिशाली सेना, इन्होंने क्या किया था, शक्तिशाली सेना का गठन किया था। कहा जाता है कि बलबन ने अपने राजत्व सिद्धांत की सफलता हेतु एक शक्तिशाली सेना का गठन किया, क्योंकि बलबन को यह पता था कि साम्राज्य की सुरक्षा एवं विस्तार तभी हो सकती है जब उसके पास एक शक्तिशाली सेना होगा। मीन्स बलबन जानता था कि अगर मुझे अपने साम्राज्य की विस्तार करना है तो विकास करना है तो उसके लिए जो है मेरे पास क्या होना चाहिए, एक शक्तिशाली सेना होना चाहिए। इसलिए उन्होंने सैन्य व्यवस्था पर भी ध्यान दिया था। किसने, बलबन ने। कहा जाता है कि उन्होंने अपने सैन्य शक्ति को बढ़ाने के लिए उन लोगों को सेना से बाहर कर दिया जो लोग पहले से अपने पिता के स्थान पर रहते थे और जो लोग अयोग्य थे। मीन्स कहने का अर्थ यह है कि उसने जो है ना अपने सेना से उन लोगों को हटा दिया जो अपने पिताजी के स्थान पे आए थे और जो अयोग्य थे, जो कोई काम के नहीं थे, उसको जो अपने सेना से हटा दिया, ठीक है। और वो जो है ऐसे व्यक्तियों को अपने सेना में रखे जो योग्य थे, ठीक है। कहा जाता है कि और योग्य व्यक्ति को सेना में भर्ती कर लिया जाता था और सुल्तान जो है इन सैनिकों पर निगरानी रखता था। जो सैनिक इनकी आज्ञा का पालन नहीं करते थे उनका कठोर दंड भी दिया जाता था। मीन्स अब जो सेना उन्होंने रखा वो योग्य रखा, ठीक है।
फिर तीसरा नीति है सही न्याय एवं कठोर दंड। इन्होंने जो है ना एकदम सही न्याय का व्यवस्था किया और कठोर दंड, ठीक है, कि कोई भी व्यक्ति को न्याय जो है वो सुचारू रूप से मिलेगा। कहने करती है कि बलबन ने अपने साम्राज्य में निष्पक्ष न्याय तथा कठोर दंड की नीति अपनाई और बलबन के बारे में ऐसा कहा जाता है कि न्याय के मामले में जो है ना ये अपने बेटा और भाई को भी माफ करता नहीं था। कौन? बलबन, ठीक है। आगे कहा गया कि इन्होंने निष्पक्ष न्याय एवं कठोर दंड की नीति को अपनाया था, जिसके कारण लोग अत्यधिक डरते थे। किससे? बलबन से जो है ना लोग बहुत ज्यादा डरते थे, ठीक है। क्यों? क्योंकि इन्होंने जो है ना कठोर एवं निष्पक्ष न्याय का व्यवस्था किया था। आगे चौथा जो है वो गुप्तचर व्यवस्था। क्या है? गुप्तचर व्यवस्था। कहा जाता है कि बलबन ने अपने आप को दूसरे राज्यों के षड्यंत्र से बचने के लिए जो है गुप्तचर व्यवस्था का भी व्यवस्था किया था। कहा जाता है कि बलबन ने अपने साम्राज्य में गुप्तचर भी रखे थे ताकि इनके विरुद्ध कोई षड्यंत्र नहीं रच पाए, है ना। और गुप्तचर विभाग में इनका सबसे विश्वसनीय व्यक्ति होता था, जो सबसे ज्यादा इस पे विश्वास करते थे, राजा जिस पे सबसे ज्यादा विश्वास करते थे उसी को वो गुप्तचर चुनते थे। जो क्या करता था, किसी भी प्रकार की जानकारी जो है जो सुल्तान के विरुद्ध होता था वह जानकारी जो है किसको देता था? सुल्तान को देता था। कौन? गुप्तचर देता था, ठीक है। अब देखिए यहां तक हम लोगों ने इसकी नीतियों को भी समझ लिया कि आखिर बलबन के क्या-क्या नीतियां भी थी, ठीक है। अब बातें आती हैं उसके निष्कर्ष का, लेकिन उसके पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं कि दोस्तों अगर आप लोग BBMQ के स्टूडेंट हो, BBMQ semester 4 का तैयारी आप लोग कर रहे हो, ठीक है, तो major 6 history, major 7 history, ठीक है, इसका फुल्ली तैयारी आपको करवा दिया गया है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया, वहां से जाकर के आप लोग सारे क्वेश्चन को देख सकते हो। उसके साथ साथ मुझे अपने सब्जेक्ट का कमेंट अवश्य करें ताकि मैं उसके आगे का तैयारी करवा सकूं और आपको एएससी पेपर और बीएससी पेपर के फुल्ली तैयारी आपको मिल जाएगा, उसके लिए आपको घबराने की जरूरत नहीं है। अब देखिए बातें यहाँ पे आती है इसके निष्कर्ष का, तो इस प्रकार से हम लिख सकते हैं कि बलबन के राजत्व के सिद्धांत और लौह एवं रक्त की नीति ने उन्हें अच्छा लाभ दिया। मीन्स बलबन का राजत्व सिद्धांत जो था और उन्होंने जो लौह एवं रक्त की नीति अपनाई थी उससे इनको कई फायदे हुए। इनको? बलबन को। इस नीति से उन्होंने सुल्तान की प्रतिष्ठा बढ़ाई। इस नीति से जो है उन्होंने क्या किया, सुल्तान का जो सम्मान है उसको बढ़ाया था। किसने? बलबन ने। और उसने अपने विरोधियों की शक्तियों को कुचल दिया। उसने क्या किया, अपने विरोधियों की शक्तियों को जो है कुचल दिया था और उसने शांति व्यवस्था स्थापित किया। इससे जो है उसने क्या किया, अपने साम्राज्य में शांति व्यवस्था स्थापित किया और उसने अपने देश को मंगोल के आक्रमण से भी बचाया था। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों कि ये क्वेश्चन आपको कंप्लीटली समझ में आ गया होगा और अगर ये क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, उसके साथ साथ चैनल को भी सब्सक्राइब अवश्य कर लें। तो मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।